नमस्कार दोस्तों, khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग एक MCQs करेंगे, एक प्रैक्टिस सेट है, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। बाहर कुत्ते भौंक रहे हैं तो उसको ज़रा इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि उनको चुप कराना मेरे बस की बात नहीं है। ठीक है, हम शुरू करते हैं। पहला सवाल है, संस्कृति का झगड़ा कौन रकम में कहनी लागई? संस्कृति का झगड़ा एक कहानी था ना, हम लोग पढ़े थे, ये किस तरह का कहानी है? सामाजिक है, पारिवारिक है, शब्द चित्र है, एकर में कोई नहीं। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी नंबर, यह एक शब्द चित्र है। जब कहानी हम लोग पढ़ रहे थे तो हमारे दिमाग में एक चित्र बन रहा था, इसमें से दो संस्कृति थी, एक प्राचीनतम और एक नवीनतम। दोनों के बीच में वार्तालाप होती है और दोनों का इमेज जो है, शब्द छाया जो है, चित्र जो है हमारे दिमाग में बन रहा था। अगला सवाल है, संस्कृति का झगड़ा में केकर केकर माने झगड़ा देखल गेल है? संस्कृति का झगड़ा जो कहानी है उसमें किसके किसके बीच में झगड़ा देखा गया है या किसके किसके बीच में झगड़ा होता है? पहला ऑप्शन है सनातन संस्कृति और आधुनिक संस्कृति के बीच में, दूसरा है रोहन और मोहन के बीच में, तीसरा है निर्मल और शोभा रानी के बीच में, चौथा है राम और रहीम के बीच में। ठीक है, तो आपको आइडिया मिल गया होगा। इसका उत्तर क्या होगा? पहला वाला, सनातन संस्कृति और आधुनिक संस्कृति के बीच में, पुरातन और नवीनतम के बीच में। अगला सवाल है, सभ्यता का जड़ मूल कौन कौन लागे? मतलब सभ्यता का जड़ क्या है, सभ्यता का जड़ क्या है, मूल क्या है, उसका आधार क्या है? संस्कार, संस्कृति, रहन सहन, व्यवहार विचार या ई शोभे, मतलब ये सब। इसका उत्तर यही वाला होगा, ये सब। ठीक है, अगला सवाल, सांस्कृतिक जड़ लागे, लगभग वही सवाल है जो पिछला था 3 नंबर का। संस्कृति का जड़ क्या है? संस्कार, आधुनिक रहन सहन, व्यवहार विचार इसी में है, धर्म और चौथा है बुद्धि, ये नीचे आ गया है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा बी नंबर, आदमी का रहन सहन, व्यवहार विचार। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ई सभे नहीं दिया हुआ है, संस्कार भी आ जाता, नहीं दिया, इसीलिए ये बी नंबर होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। देश क्षेत्र का विकास कैसे हुआ है? देश का, क्षेत्र का, इलाका का, हमारे राज्य का, किसी भी चीज़ का विकास किस तरह से होता है? वहाँ के लोगों का संस्कार से। ऑप्शन दिया देखिए, व्यवहार विचार दनाटी, देशक माटी से, लोक से, सरकार से।
यहाँ आपको बहुत हद तक लगेगा लोग से, ठीक है, लोगों से, लेकिन नहीं, इससे नहीं होगा। लोग से तो होता ही है, लेकिन लोगों का व्यवहार कैसा है, विचार कैसा है, उनका रहन सहन कैसा है, ये भी इम्पोर्टेंट है, है ना। उससे ही विकास का कल्पना किया जा सकता है। इसीलिए इसका उत्तर सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए नंबर, व्यवहार से या विचार से। इसी से किसी क्षेत्र का विकास हो सकता है। अगला सवाल है, प्राकृतिक संस्कृति का जन्म कहाँ हेल है? प्राकृतिक संस्कृति जो है, दो तरह की संस्कृति है ना, एक प्राकृतिक और एक नवीनतम, नई, नवा। इनमें इसमें से प्राकृतिक संस्कृति जो है उसका जन्म कहाँ हुआ है? प्राकृतिक वातावरण, बन झाड़, मैदानी इलाका, पहाड़, नदी में। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए नंबर, प्राकृतिक वातावरण में, जंगल झाड़ में। अगला है सवाल सात नंबर, प्राकृतिक संस्कृति कर दोसर नाम बतवल गया है। प्राकृतिक संस्कृति का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन है पहिल संस्कार, दूसरा सनातन संस्कृति, तीसरा पुरा पूर्णा संस्कृति और चौथा ई सभे। देखिए ये सभी जो नाम है ना, ये सभी नाम है प्रा, प्राकृतिक प्राकृतिक संस्कृति का, प्राचीन संस्कृति का, ये सारे सभी नाम हैं, ठीक है। इसीलिए इसका उत्तर हो जाएगा डी नंबर, ये सही उत्तर होगा। अगला सवाल क्या है? आठ नंबर, बड़ बड़ नदीक बनवल समतुल माटी बाटे बाढ़ल और चकला संस्कृति का नाम देल है। नदी के द्वारा समतल जो बनाया गया है संस्कृति, उसका क्या नाम दिया गया है? मतलब जो नई संस्कृति है उसका क्या नाम है? मैदानी संस्कृति, आर्य संस्कृति, आधुनिक या नवा पीढ़ी संस्कृति या शोभे। देखिए कहने मतलब है जो प्राचीन था, प्राकृतिक था, वो तो पुराना था, जंगल झाड़ का था, प्राकृतिक वातावरण बना हुआ था। और ये जो है मैदानी संस्कृति है, समतल मिट्टी का संस्कृति है, जंगल झाड़ का नहीं है, पहाड़ पर्वत का नहीं है। क्या है वो? मैदानी, आर्य, आधुनिक या शोभे। तो ऑब्वियसली इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी नंबर, शोभे, ये सब, ऑल ऑफ these. अगला सवाल क्या है? नौ नंबर, प्राकृतिक संस्कृति में कौन चीज़ का प्रधानता रहा है? प्राकृतिक संस्कृति में किस चीज़ का प्रधानता रहता है? प्राकृतिक में, ठीक है, जो प्राचीन होता है, प्राचीनता और परंपरा, आधुनिकता और परंपरा, नवीनता, छोट बढ़कर भाव। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? प्राचीन बात कर रहे हैं ना, प्राकृतिक बात कर रहे हैं, मतलब प्राचीन होगा। इसका उत्तर हो जाएगा ए नंबर, प्राचीनता और परंपरा। अगला सवाल है, मैदानी संस्कृति में प्रधानता रहा है। मैदानी संस्कृति में, नई संस्कृति में किसकी प्रधानता रहती है? प्राचीनता और परंपरा का, आधुनिकता या नवीनता का, नवीनता और परंपरा का, या एकर में कोई नहीं।
इसमें थोड़ा कंफ्यूज होइएगा, ठीक है। इसका उत्तर सही उत्तर होगा बी नंबर, आधुनिकता और नवीनता का, ठीक है। आज का संस्कृति जो है, नई संस्कृति जो है, ये इसमें आधुनिकता और नवीनता का प्रधानता है, ये मुख्य रूप से पाए जाते हैं। अगला सवाल है, सनातन संस्कृति प्रतीक रूप है। सनातन संस्कृति जो है वो किसके प्रतीक के रूप में है, इसके रूप में क्या है? प्राकृतिक पूर्ण संस्कृति, भारतीय संस्कृति, झारखंडी संस्कृति या ई सभे। इसका उत्तर ऑब्वियसली होगा डी नंबर। ये सभी जो है प्राकृतिक संस्कृति का प्रतीक है, उसी का रूप है, प्राकृतिक का, प्राचीन का। अगला सवाल क्या है? नावा पीढ़ी संस्कृति के प्रतीक रूप में है। जो नया पीढ़ी है, नई संस्कृति है, उसका प्रतीक रूप क्या है? प्राचीन का देख लिया हमने, अब नवीनतम का क्या है? आर्य संस्कृति, पश्चिम संस्कृति, ज्ञान विज्ञान का संस्कृति या शोभे। इसका भी उत्तर डी नंबर ही होगा। ये सारी चीज़ें जो हैं ये वर्तमान का प्राकृतिक, सॉरी, नया जो पीढ़ी है संस्कृति का, ठीक है, आर्य संस्कृति का, ये सारी बातें उसका प्रतीक चिन्ह है। अगला सवाल क्या है तेरह नंबर में, तोय तो हमरा खाई गेले, हमर कोनो चीज़ के ठीक रहे नहीं देले, सगरे हमर बेहड़ करले जा रहल है, ई कथन केकर लागे? मतलब ये कथन किसका है? कौन कहा था कि तुम हमको खा गया, तुम हमारा कोई भी चीज़ को सही रहने नहीं दिया, सब जगह हमारा खराब करते जा रहा है। ये कथन किसका है, ये बातें किसने कहा था? ऑप्शन आपके पास है सनातन पंथी कर, निर्मल दास कर, रोहन कर, जलालुद्दीन कर। इसका उत्तर है सही में ए नंबर, सनातन पंथी कर। जो पुराना संस्कृति है वो कहता है नया को कि तुम हमको खा गया, मेरा सब बर्बाद कर दिया। अगला सवाल क्या है चौदह नंबर पे, एखनो तो होश में आओ दादा, दुनिया कहाँ ले कहाँ पहुँची गेल आर तो एखनो बन भीतर डोल पात खेलते हैं तो तोरा का कहबो। ये कथन क, क, केकर लागे? मतलब ये केकर कथन लागे? ये कथन किसका है, किसने ये कथन, ये कहा बात कहा था? आज के संस्कृति, शोभा रानी, मोहन कर या देवा चौधरी कर? इसका उत्तर क्या होगा? आज का संस्कृति का, ठीक है। नई संस्कृति जो है ना वो कहता है कि दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गया है और आज आप भी अभी भी आप जंगल में ही रहते हैं। कतनो तो छटपटायनी हमार बिन तोर कल्याण नखाओ, हमार बिन तोर शांति नखाओ। ये शांति है, ठीक है, शांति पढ़िएगा इसको, टाइपिंग एरर हो गया है। हम जितना शांति से रहली तो सपनों में नहीं रह पारबे, ये कथन केकर कहल लागई। मतलब कह रहा है कि तुम कितना छटपटा लो, मेरे बिना तुम्हारा कल्याण नहीं है और हमारे बिना तुमको शांति भी नहीं मिलेगा, और जितना शांति से हम रहे हैं ना, तुम सपनों में भी नहीं रह सकते हो। यह कथन किसका है, किसने कहा था ये?
सनातन संस्कृति के, नूतन संस्कृति के, निर्मल कर या शोभा रानी कर। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर होगा ए नंबर। ठीक है, सनातन का जो संस्कृति था ना, पुराना वाला, प्राचीन वाला, उसने कहा था कि हम जितने शांति से रहे हैं ना नया को, तुम उतना नहीं रह पाएगा। अगला सवाल क्या है? नवापंथी सनातन के की बुझुआ है। जो नया पंथ वाला है, आधुनिक संस्कृति है, वो सनातन को, प्राचीन को क्या समझाता है? तोरा अपन चीज़ें खिंचाव नखो, कि तुमको अपने चीज़ में खिंचाव नहीं है, लगाव नहीं है। दोसर का देखी दोसर का चीज़ हथियावे लागे हैं, दूसरों को देख के उसके चीज़ को हथियाने लगते हो। अपन चीज़ हरावले और भुलावले जा है, अपना चीज़ को भुलाते जा रहा है और खोते जा रहा है। ये सभी ऑप्शन, इसका सही ऑप्शन क्या होगा? सही उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा डी नंबर, ये सभी। ये सारी बातें जो है नई संस्कृति प्राचीन संस्कृति को बताता है। अगला सवाल है, तो हमरा लुटले हैं और लुटले लागल है, सनातनी कहे भाव है। ये कथन तो सनातनी कहता है, एक इसका भाव क्या है, कहने का क्या मतलब है? नवापंथी लुटेरा लागे, पश्चिमी संस्कृति लुटेरा लागे, झारखंडी संस्कृति के बाहर संस्कृति लूट लेल, या ये सब है। इसका तात्पर्य ये होगा, यानी कि इसका सही जवाब ये होगा डी नंबर, सभी। ये सारी बातें लागू होती हैं नई संस्कृति पे। ठीक है, अगला सवाल क्या है अठारह नंबर पे, हम्म, इतना बड़ा सवाल है। आखिर छोट भाई हमरा इतना डांटत काहे, वो हमर ले जबर काहे हेल जा रहा है, सोच में डूब गेल, इटा कौने सोचे लागल रहे। मतलब कहता है कि आखिर हमारा छोटा भाई हमको इतना डांट रहा है, डांट क्यों रहा है, हमसे बड़ा क्यों हो रहा है, इस सोच में डूब जाता है। आखिर इस सोच में कौन डूबता है, कौन इस सोच में डूब जाता है, कौन ये सोचने लगता है? ऑप्शन है विवेक, शेखर, नावा पीढ़ी या सनातनी। ऑब्वियसली बात है, बड़ा भाई कौन रहता है? सनातनी, और छोटा कौन रहता है? नवा पीढ़ी, जो बाद में आया है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी नंबर, सनातनी। ये सोचने लगता है कि हमको जो छोटा मेरे से है वो हमको क्यों डांट रहा है। अगला सवाल, समय कर अनुसार हम आगू चल जाए लागल ही और तोय हमर गुड़ियावले लावे लागल हैं, हम तोरा मना तो नहीं कर रहियो कि हमर पाछू पाछू ना आव से। ई कथन पिछलग्गू के लागे, मतलब इस कथन में पीछे कौन चल रहा है। समय के साथ हम आगे चल रहे हैं और तुम मेरे पीछे पीछे आ रहे हो, हम तुमको मना तो नहीं कर रहे हैं कि मेरे पीछे पीछे मत आओ। इस कथन में पीछे कौन चल रहा है? ऑप्शन है नवा पीढ़ी, सनातनी, रोहन, शेखर। ये सब तो होगा नहीं, ये अलग कहानी के पात्र हैं। यहाँ बात है सना पीढ़ी का, संस्कृति का, तो ये नया पीढ़ी बोलता है, ठीक है, किसको बोलता है? सनातनी को। यानी पीछे कौन चल रहा है? सनातनी, जो प्राचीन प्राचीनतम संस्कृति है वो चल रही पीछे पीछे, उसको कहा जा रहा है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर, है ना, ये सही उत्तर होगा इसका। नेक्स्ट है कर्मा सोहराय सरहुल सांस्कृतिक पर्व लागे। ये जो त्योहार है कर्मा सोहराय सरहुल, ये कौन संस्कृति का त्योहार है? सनातनी का, पुरातन का, अनार्य का या सभे का? देखा जाए तो ये तीनों चीज़ें एक ही चीज़ है, है ना, ये तीनों एक ही संस्कृति का नाम है। सनातन कहिए, पुरातन कहिए, प्राचीन कहिए, अनार्य कहिए, ये सब एक ही संस्कृति है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी नंबर, ठीक है, ये हुआ सही जवाब। अगला सवाल क्या है? अगला है हम कर्म पर विश्वास कर रही तो धर्म पर। हम कर्म पे विश्वास करते हैं और तुम धर्म पर विश्वास करता है। ये कथन केकर लागे? यह कथन किसका है? कौन कहता है कि हम कर्म को मानते हैं और तुम धर्म को मानता है? सनातनी बोला कि नया पीढ़ी बोला कि मोहन बोला कि निर्मल बोला? ये दो तो होगा नहीं, ठीक है, बात यहाँ करेंगे दोनों में से। ये बोलता है नया पीढ़ी कि हम कर्म को मानते हैं लेकिन प्राचीन तुम धर्म को मानता है, इसीलिए पीछे है। अगला सवाल बाईस नंबर, नावा पीढ़ी कर विचारधारा की लगे? पाठक आधार चुना। जो नया पीढ़ी है उसका विचारधारा क्या है, इस पाठ में क्या बताया गया है? ऑप्शन है जनशाही, जनशक्ति, शांति और मुक्ति नाय, शोभे। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी नंबर, सभी। ये सारी चीज़ें जो है ना, ये नई पीढ़ी की विचारधारा है। शांति क्यों चाहिए, मुक्ति क्यों चाहिए, जब तक जिंदा है अपना काम कर लीजिए, ठीक है, ये सारी बातें कहता है नया पीढ़ी की संस्कृति। अगला सवाल, नवाक पीढ़ी की बोलती बंद करल है सनातनी कौन व्यंग तर्क दल? नया पीढ़ी का बोलती बंद करने के लिए सनातनी जो है प्राचीन वाला, वो कौन सा व्यंग देता है, कौन सा तर्क देता है? ऑप्शन है मंदिर मस्जिद नामे काट मार नहीं करे हैं, जाति धर्म कर चलते फोड़ तोड़ फोड़ नहीं करे हैं, झूठ ईटा झूठा आडंबर नहीं लागो, ई सबे से। ये सब ऑप्शन दिए हैं, इसमें से ये ऑप्शन सही होगा डी नंबर। मतलब ये सारी बातें जो है वो बोलता है नया पीढ़ी को, ये बोल के उसके मुंह को बंद करता है, चुप कराता है, उसको हार मनवाता है। अगला सवाल, सनातनिक अनुसार उग्रवाद कर कारण की लगे? सनातनिक के अनुसार, सनातन जो संस्कृति है उसके अनुसार उग्रवाद का क्या कारण है? ज्ञान और विज्ञान का ढोंग करके दुनिया के बर्बाद करे ले, दुनिया के आग लगवे ले, नक्सलवाद का जन्म दे ले, ये सभे। इसका भी उत्तर यही होगा डी नंबर, ये सभी, ये सभी कारण जो है उग्रवाद का जन्म का कारण है। इसी कारण से उग्रवाद पनपता है और आगे बढ़ता है। अगला सवाल है, नवा पीढ़ी नक्सलवाद का कारण की बतवलन? नया पीढ़ी जो है वो नक्सलवाद का कारण क्या बताता है? अहंकारी, राजनीतिक प्रतिद्वंदिता, ईर्ष्या और द्वेष से चलते, आगू बढ़े नहीं देबो, ये सभी कारण से। इसका भी उत्तर यही होगा डी नंबर। ये सभी कारण है, एक कारण नहीं होता है, ये सभी कारण है इसके कारण नक्सलवाद बढ़ता है अकॉर्डिंग टू जो न्यू जनरेशन है, नई संस्कृति है, उसके हिसाब से। अगला सवाल क्या है? सनातनिक विचारे नक्सलवाद के तो की नियर मदद करही। सनातन के विचार से नक्सलवाद को नया पीढ़ी जो है किस तरह से मदद करता है? ऑप्शन है गुमराह करके, बुद्धि ज्ञान के उकसाए के, सर सम्मान जुगाड़ करवाए के, या ये सभे नियर। इसका उत्तर भी होगा डी नंबर, ये सभे नियर। इस पार्ट में जो है ये सारी बातें लिखी हुई हैं कि इन सब तरीकों से वो नया पीढ़ी जो है उग्रवाद को बढ़ावा देता है। ठीक है, उग्रवाद नक्सलवाद एक ही चीज़ है। आगे, नक्सलवाद के कारण नवा पीढ़ी की बतवल है। नक्सलवाद का कारण नया पीढ़ी क्या बताया है? पहले क्वेश्चन था सेम, इसमें क्वेश्चन है सेम, लेकिन ऑप्शन अलग है। ठीक है, ऑप्शन अलग है, देख लीजिए सबको। सामाजिक कुरीति, भेदभाव, ऊंच नीच, अमीर गरीब का भेदभाव, बाहरी भीतरी संघर्ष, ये सब है। तो इसका उत्तर भी हो जाएगा डी नंबर, ये सब है, क्योंकि ये बहुत बड़ा चीज़ है, इसका कोई एक कारण नहीं हो सकता है, इसका बहुत सारे कारण हो सकती हैं। ठीक है, इसका तो क्या होगा? डी नंबर उत्तर होगा सही जवाब। अगला अट्ठाईस नंबर सवाल, नवा पीढ़ी नीति शास्त्र, शास्त्र है, भास्त्र नहीं, गलती है, शास्त्र कौन चीज नखे, मतलब नया पीढ़ी के नीति शास्त्र में क्या नहीं है, क्या चीज नहीं पाया जाता है, उसके डिक्शनरी में क्या कौन सा वर्ड नहीं मिलेगा। ऑप्शन है आराम, चैन कर नींद सुते, मोक्ष कर खोज, या शोभे। ठीक है, आप समझ गए होंगे इसका उत्तर क्या होगा, डी नंबर। ये सारी चीज़ें जो है ना नई पीढ़ी के पास नहीं है। आराम बिल्कुल नहीं है, चैन की नींद एकदम नहीं है, आजकल तो और नहीं है, और मोक्ष की खोज किसी को नहीं मिलता है। ठीक है, आजकल तो भाई जब तक फ़ोन का बैटरी ख़त्म नहीं होगा तब तक नींद नहीं होगा, या तो फ़ोन का बैटरी या फिर डाटा, जब तक ख़त्म नहीं होगा तब तक नींद नहीं आएगा, तो चैन कहाँ मिला आपको। ठीक है, खैर इसका सही जवाब क्या होगा, डी नंबर। अगला सवाल उनतीस नंबर का, समझौता करे ख्याल से सनातनी बुझावे लागल। समझौता करने के ख्याल से सनातनी क्या बोलने लगता है? पहला ऑप्शन है इतिहास में अपन नाम परिहास लेखे ना लिखाओ, समझदारी ले काम ले ना तो तोय बड़ न हम छोट, झूठ मूठ कर मोचक लड़ाई मत लड़, ये सब है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सिंपल जवाब इसका है, इसका उत्तर हो जाएगा डी नंबर। ये सारी बातें बोलता है ताकि समझौता हो जाए और कोई हार जीत का बात ना हो, किसी की शान की लड़ाई न रह जाए, है ना।
अगला लंबा सवाल है, पढ़ते जाए इसको हम लोग। एक बाटे हमिन चांद और मंगल घरे घर बनवे खोजही, आकाशे अंतरिक्ष यान रखही, फिर जाति धर्म कर झगड़ा लड़ी के टुंगरी टंगरा पर्वत कर सीमा खातिर कटा ही कटा ही मरा ही, इटा ठीक बात सच में नख है। यह सच, ये कथन किसका है? आखिर ये बातें किसका है? कौन कहता है कि एक तरफ हम चांद पे घर बना रहे हैं, चांद और मंगल पे घर बना रहे हैं, आसमान में अंतरिक्ष यान रख रहे हैं, और फिर छोटे छोटे बात के लिए हम लोग लड़ते हैं, मरते हैं। किसने कहा था? सनातनी ने कि नवा पीढ़ी ने या नूतन पीढ़ी ने, मोहन ने या फिर निर्मल दास ने? किसने कहा था? इसका सही उत्तर होगा नया पीढ़ी ने। नया पीढ़ी ने कहा था कि हम लोग ये सब करते हैं फिर भी लड़ मरते हैं। ठीक है, अगला सवाल है, संस्कृति कर झगड़ा पाठ है सनातनी और नवा पीढ़ी के झगड़ा के की कहल जा पा रहा है? देखिए पहला ऑप्शन यहाँ पर है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे चढ़ गया ये एडिट में। ऑप्शन पहला है मुंह चौथुवल या बकथेथरी कर ले, मतलब क्या कहते हैं हम, मुंह लड़ाना, जबरदस्ती, थेथरोलॉजी करना, विचार विमर्श, हास परिहास, मारा पीटी। इसका उत्तर यही वाला होगा, एक नंबर। ठीक है, बकथोथरी करना या फिर बिना मतलब का झगड़ा करना। अगला सवाल है, सेले दियोक माझे समझौता रूप में की है, इसीलिए दोनों के बीच में समझौता किस रूप में हुआ? दोनों के बीच में समझौता किस रूप में हुआ? फिर से नवा ढंग विचार करे के चाहिए, छोट बड़ कर भाव मेटवे के चाहिए, जाति धर्म ऊंच नीच का झगड़ा बंद करे के चाहिए, ये सब है। सिंपल सा बात है, इसका जवाब होगा डी नंबर, ये सभी बातें। ठीक है, तो ये था कुछ सवाल एक पार्ट से, जिसका नाम था sankritik jhagada। अगला जो MCQs होगा वो किसी और पार्ट से होगा। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए, एग्जाम बहुत दिन और नहीं है, ध्यान से पढ़िए।